जय हिंद दोस्तों, आप सभी के लिए एक काफी महत्वपूर्ण जानकारी और एक काफी बड़ी खबर है। Madhya Pradesh metro rail corporation के द्वारा वैकेंसी रिलीज की गई है। तो आज इस वीडियो में हम इस वैकेंसी पर चर्चा करने वाले हैं। आखिर कौन से छात्र स्टूडेंट इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं, उनका जो बैकग्राउंड है टेक्निकल है या नॉन टेक है, क्वालिफिकेशन क्या रहेगी, एज लिमिट क्या रहेगी, Syllabus क्या रहेगा, इस पर्टिकुलर हर एक पॉइंट पर हम यहाँ पर चर्चा करने वाले हैं। तो वीडियो के लास्ट तक अंत तक बने रहिएगा। तो सबसे पहले दोस्तों हम बात करें तो Madhya Pradesh metro rail corporation limited के द्वारा वैकेंसी रिलीज की गई है। और मैं आपको बताना चाहूंगा जो मेट्रो रेल प्रोजेक्ट होता है ना, वो सिर्फ स्टेट गवर्नमेंट का नहीं होता। आप देख भी पा रहे हैं यहाँ पर मेंशन भी किया है, joint venture of government of India and government of Madhya Pradesh, यानी मध्य प्रदेश और भारत सरकार का एक ज्वाइंट वेंचर है दोस्तों। और दूसरा दोस्तों पॉइंट ये बनता है कि अब आपके दिमाग में क्वेश्चन भी उठ रहा होगा, एक डाउट भी होगा कि जब मेट्रो भी स्टार्ट नहीं हुई मध्य प्रदेश में तो वैकेंसी कैसे आ गई। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा मध्य प्रदेश में भोपाल और इंदौर में, इंदौर में रेल जो मेट्रो रेल प्रोजेक्ट है वो फिलहाल आपका बहुत तेजी से कार्यरत है, लेकिन अभी वैकेंसी रिलीज कर दी गई, इन वैकेंसी को फिल किया जाएगा। ठीक है, तो यहां पर याद रखिएगा, पहले तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और गवर्नमेंट ऑफ मध्य प्रदेश का ये ज्वाइंट वेंचर है। ये जो वैकेंसी दोस्तों रिलीज की गई है भोपाल में, एडवर्टीजमेंट नंबर भी मेंशन किया गया है। और साथ ही साथ आप देखेंगे तो 21/7/2023 को ये भोपाल से आपका नोटिफिकेशन जारी किया गया था। चलिए दोस्तों अगले हम पॉइंट की बात करें तो यहां पर जो वैकेंसी उनमें पोस्ट कौन-कौन सी है और साथ ही साथ दोस्तों वैकेंसी कितनी है। तो पहला यहां पर पॉइंट उठता है जो आपकी पोस्ट कोड है एमपीएम 2023-01, इसमें जो पोस्ट है दोस्तों वो है सुपरवाइजर की, और सुपरवाइजर जो ऑपरेशन है उसमें टोटल 26 वैकेंसी यहां पर रिलीज की गई है, जिसमें अनरिजर्व्ड अर्थात यूआर की 8 वैकेंसी है, ओबीसी 7 है, एसटी 5, एससी 4 और ईडब्ल्यूएस की 2 वैकेंसी यहां पर रिलीज की गई है। यदि हम पे स्केल की बात करें तो आपको पता है जब हम मेट्रो की भी बात करेंगे, रेलवे की बात करेंगे तो अच्छी खासा भैया वेतन रहता है। और आप यहां पर देख रहे हैं तैंतीस हजार थर्टी थ्री थाउजेंड से 1 लाख के आसपास आपका मासिक वेतन रहेगा। और दूसरा पॉइंट उठेगा कि ये जो आपका सुपरवाइजर वैकेंसी ये पोस्ट है उसके लिए बैचलर डिग्री, बैचलर डिग्री के साथ में या डिप्लोमा, या फिर डिप्लोमा कहां पर हो आपका इंजीनियरिंग में हो, या फिर बीएससी ऑनर्स हो इन फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स, या फिर आपका bachelor of science physics chemistry maths से एक पर्टिकुलर यूनिवर्सिटी से होना चाहिए। मेडिकल कैटेगरी में इसको ए वन पे रखा गया है। आपको याद होगा जब आरआरबी की वैकेंसी आई थी तो आरआरबी एनटीपीसी में भी medical category A one, A two, B one, B two, क्योंकि आपको पता है जो रेलवे का दोस्तों जो फिजिकल होता है वो काफी अच्छा खासा होता है और स्ट्रिक्टली कहीं ना कहीं फॉलो होता है। और उसमें जो चश्मा होता है ना, जो स्पेक्टिकल है, जो आपका ग्लास है, उसका विशेष ध्यान रखा जाता है। और कई ऐसी पोस्ट होती है जिनमें चश्मा रिक्वायर्ड होता है, जबकि कुछ ऐसी पोस्ट होती है जिसमें चश्मा रिक्वायर्ड नहीं होता, तो उन सबको लेकर पैरामीटर होता है ये मेडिकल कैटेगरी के अंतर्गत, ठीक है। चलिए अगले पॉइंट की हम बात करें दोस्तों, अगली जो पोस्ट है वो है आपकी सुपरवाइजर सिग्नल, ठीक है। सिग्नल कैटेगरी में आपका सुपरवाइजर की कैटेगरी है टेलीकॉम रोलिंग स्टॉक की। इसमें आपका सात वैकेंसी, जिसमें जनरल की तीन वैकेंसी, ओबीसी दो, एसटी एक और एससी की एक और ईडब्ल्यूएस की यहां पर वैकेंसी फिलहाल रिलीज नहीं की गई है। इसमें भी वेतन लगभग लगभग उतना ही दिखाई दे रहा है। अब इसके क्वालिफिकेशन की हम बात करें तो इसमें तीन साल का इंजीनियरिंग डिप्लोमा होना चाहिए। किसमें होना चाहिए? इलेक्ट्रिकल में हो, इलेक्ट्रॉनिक्स में हो, मैकेनिकल कैटेगरी में आपका तीन साल का इंजीनियरिंग डिप्लोमा होना चाहिए, तो आप ये फॉर्म फिल कर सकते हैं। और मेडिकल कैटेगरी में बी वन कैटेगरी। अगली बात करें दोस्तों तो यहां पर आपकी अगली जो कैटेगरी, अगली जो पोस्ट है वो मेंटेनर कैटेगरी में है, जिसमें भी सिग्नल कैटेगरी और टेलीकॉम रोलिंग स्टॉक में है। इसमें टोटल 10 वैकेंसी, इसे वेतनमान 20,000 से 60,000 के मध्य में रहेगा। और इसमें दोस्तों मैट्रिकुलेशन के साथ में आपका दो साल का आईटीआई, अर्थात ये उनके लिए बहुत बेहतर है जिनका आईटीआई भी यहां पर शामिल है, तो वो ये फॉर्म फिल यहां पर कर सकते हैं। आईटीआई के लिए यहां पर पर्टिकुलर स्पेसिफिक ट्रेड दी गई, उन पर हम चर्चा कर लेते हैं। तो दोस्तों यहां पर आप ट्रेड देखेंगे तो इलेक्ट्रीशियन, इलेक्ट्रॉनिक्स है, मैकेनिक्स है, ठीक है, फिटर है, इन सब कैटेगरी में आपको आईटीआई यदि आपका है दो साल के अंतर्गत तो आप ये फॉर्म फिल कर सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अगला हमारा यहां पर अगला जो पर्टिकुलर कैटेगरी पोस्ट की दिख रही है वो है सुपरवाइजर, ठीक है, वो है ट्रैक्शन ई एंड एम में। इसमें टोटल दोस्तों आठ वैकेंसी, वेतनमान तैंतीस हजार से एक लाख के मध्य है और इसमें तीन साल का इंजीनियरिंग डिप्लोमा होना चाहिए। वो डिप्लोमा या तो इलेक्ट्रिकल में, इलेक्ट्रॉनिक्स में हो या फिर मैकेनिकल डिसिप्लिन में आपका किसी भी यूनिवर्सिटी से होना चाहिए। इसको मेडिकल कैटेगरी में बी वन पे रखा गया है। अगली पॉइंट बात करें दोस्तों तो अगला यहां पर, ठीक है, एक मिनट, जस्ट वेट। अगली कैटेगरी दोस्तों यहां पर फिर से आ जा रही है, वो है मेंटेनर में ट्रैक्शन और ई एंड एम में। और यहां पर दोस्तों जो टोटल वैकेंसी वो नौ है, वेतनमान बीस हजार से साठ हजार के मध्य में रहेगा। और इसमें मैट्रिकुलेशन के साथ में दोस्तों आईटीआई मांगा गया और आईटीआई में भी इसमें भी कैटेगरी आपको लगभग लगभग सेम दिख रही है जो हमने ऊपर यहां पर डिस्कस की थी, ठीक है। चलिए इनको भी बी वन कैटेगरी में रखा गया है। अगली दोस्तों बात करें सुपरवाइजर ट्रैक में, यहां पर दो वैकेंसी, वेतनमान तैंतीस हजार से एक लाख के मध्य है और इसमें तीन साल का इंजीनियरिंग डिप्लोमा होना चाहिए, किसमें, सिविल में होना चाहिए, तो आप ये फॉर्म फिल कर सकते हैं। और इनको भी बी वन कैटेगरी में रखा गया है मेडिकल कैटेगरी के अंतर्गत।
अगला दोस्तों मेंटेनर में ट्रैक की कैटेगरी जिसमें 15 पोस्ट देखी गई है और इस 15 पोस्ट में दोस्तों वेतनमान 20,000 से 60,000 के मध्य रहेगा और इसमें मैट्रिकुलेशन के साथ में दो साल का आईटीआई फिटर कैटेगरी में होना चाहिए, ठीक है। इसको मेडिकल कैटेगरी में बी वन पे रखा गया है। अगला सुपरवाइजर वर्क कैटेगरी जिसमें पोस्ट में दो वैकेंसी है, वेतनमान तैंतीस हजार से एक लाख के मध्य में रहेगा और यहां पर तीन साल का इंजीनियरिंग डिप्लोमा सिविल कैटेगरी में मांगा गया है, मेडिकल कैटेगरी में इसको बी वन पे रखा गया है। अगली बात करें तो मेंटेनर वर्क में तीन वैकेंसी बीस हजार से साठ हजार के मध्य में, यहां पर मैट्रिकुलेशन के साथ में दो साल का आईटीआई फिटर कैटेगरी बी वन। अगला नाम आता है दोस्तों पोस्ट का स्टोर असिस्टेंट स्टोर, है ना। इसके अंतर्गत आपकी दो वैकेंसी, वेतनमान पच्चीस हजार से अस्सी हजार के मध्य है और यहां पर बैचलर डिग्री मानी मांगी गई है इन एनी इंजीनियरिंग डिसिप्लिन, कोई भी इंजीनियरिंग डिसिप्लिन में आपका होना चाहिए, कोई भी पर्टिकुलर गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूट से, और इसको मेडिकल कैटेगरी में सी वन पे रखा गया है। चलिए अगला यहां पर नाम आता है एचआर असिस्टेंट ह्यूमन रिसोर्स, यहां पर दो वैकेंसी है, ग्रेजुएशन मांगा है, इसे किसी भी पर्टिकुलर आपका डिसिप्लिन में ग्रेजुएशन यहां पर होना चाहिए, दो वैकेंसी है, ठीक है। अगला यहां पर आता है अकाउंट असिस्टेंट, यहां पर दो वैकेंसी, इसमें बीकॉम एमकॉम, जो लोग कहीं ना कहीं बैचलर ऑफ कॉमर्स हैं या कॉमर्स बैकग्राउंड से हैं तो वो ये फॉर्म फिल कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों आप देख रहे हैं टोटल जो वैकेंसी यहां पर अट्ठासी अर्थात अट्ठासी vacancy Madhya Pradesh metro rail corporation के द्वारा यहां पर जारी की गई है, ठीक है। चलिए अगले कुछ पॉइंट पर यहां पर हम चर्चा करेंगे जो हमारे एग्जाम पर्पज से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और आप फॉर्म भरते समय किनका ध्यान रखेंगे, ठीक है। अब यहां पर एक पॉइंट दोस्तों क्लियर किया गया है कि जो स्टूडेंट यदि लास्ट सेमेस्टर में या लास्ट ग्रेजुएशन का पर्टिकुलर ईयर में है और वो एग्जाम का उसका रिजल्ट नहीं आया या अभी उसके एग्जाम नहीं हुए थर्ड ईयर लास्ट सेमेस्टर के, वो यहां पर फॉर्म नहीं भर सकते हैं, वो उस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए एलिजिबल नहीं है। तो इस पॉइंट का भी आप विशेष ध्यान रखिएगा। चलिए अगली बात करें एज लिमिट की, तो यहां पर जो एज लिमिट है दोस्तों 18 साल है ना, मिनिमम जो एज लिमिट है वो 18 साल है, जबकि मैक्सिमम जो एज लिमिट है वो 28 साल है। 1 जुलाई 2023 को उस पर्टिकुलर कैंडिडेट की जो एज है वो 28 साल से ज्यादा नहीं होनी चाहिए, जबकि यहां पर एसटी और एससी के लिए 5 साल की छूट दी गई है और अदर जो बैकवर्ड है उनके लिए 5 साल की छूट दी गई है। तो ये कुछ पॉइंट है, ठीक है। महिलाओं के लिए 10 साल यहां पर जनरली ओबीसी एससी एसटी के लिए। चलिए अब कई स्टूडेंट का क्वेश्चन उठता है क्या मध्य प्रदेश वाले फॉर्म भर सकते हो, तो ऐसा कोई जरूरी नहीं है। मध्य प्रदेश के अलावा ऑल ओवर इंडिया कोई भी पर्टिकुलर छात्र ये फॉर्म भर सकता है, तो इस चीज का भी ध्यान रखिएगा आप लोग, ठीक है। ऐसा नहीं सिर्फ मध्य प्रदेश वाले फॉर्म भर सकते हैं।
अब दोस्तों यहां पर एक पॉइंट लिखा है नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट, जिसको हम एनओसी के नाम से जानते हैं, है ना। जनरली एनओसी का मतलब यहां पर जनरली रेलवे डिपार्टमेंट में ऐसा होता है कि यदि आप कोई पर्टिकुलर कोई सर्विस कर रहे हैं, कोई प्राइवेट संस्था जुड़े हुए हैं या ऑटोनोमस बॉडी से जुड़े हुए हैं, तो उनके माध्यम से एक एनओसी सर्टिफिकेट आपको यहां पर लगेगा, जिसके माध्यम से इसका मतलब यह हुआ कि उनको कोई ऑब्जेक्शन नहीं है, आप फॉर्म फिल कर सकते हैं और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम पे आपको यह दिखाना होगा, ठीक है। अगले पॉइंट की बात करें तो यहां पर आप देख रहे हैं जो आपका एग्जाम यहां पर पैटर्न है पोस्ट को लेकर, उसमें आपके चार फेज हैं, जिसमें पहला आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट यानी सीबीटी, अगला कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट, ठीक है, इसके बाद में डीवी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल टेस्ट। तो आप देख रहे हैं जनरली सभी में आपकी चार स्टेज हैं, केवल और केवल जो supervisor signal and telecom rolling stock category है उसमें आपका सेकेंड फेज नहीं होगा। पहले सीबीटी होगा, ठीक है, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा और इसके बाद में फिर यहां पर एप्टीट्यूड टेस्ट है, फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और इसके बाद में मेडिकल टेस्ट यहां पर कंडक्ट किया जाएगा। इसके बाद में फाइनल मेरिट यहां पर बनेगी। जबकि कुछ और भी जो पोस्ट आपको दिख रही है इसमें केवल और केवल आपको फर्स्ट फेज सीबीटी दिख रहा है और इसके बाद में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद में मेडिकल टेस्ट आपको यहां पर दिखाई दे रहा है। अगले पॉइंट की बात आएगी, जो आपका एग्जाम होगा दोस्तों ये ऑनलाइन एग्जाम होगा और ये फॉर्म भी पूरी तरीके से ऑनलाइन फॉर्मेट में आपके भरे जाएंगे। इसके लिए आपको mpmrcl या फिर www.mpmetrorail.com इनमें आपको जाना होगा और वहां से आप ये फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं और क्या क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके लिए। बस इतना याद रखना, जब आप फॉर्म भरें तो फॉर्म भरते समय, है ना, मैं हर बार स्टूडेंट को बोलता हूं, जब आप फॉर्म भरें तो फॉर्म भरने में विशेष ध्यान रखा जाता है वो अपने नाम का, स्पेलिंग का, और आपको मैट्रिकुलेशन यानी जो दसवीं की मार्कशीट है उसके हिसाब से ही आपको फॉर्म भरना होता है। फादर का नाम, मदर का नाम, कई बार मैंने देखा है स्टूडेंट क्या करते हैं, छोटी मोटी गलती कर देते हैं। जब वो फॉर्म भरते हैं ना तो फॉर्म भरते समय कैटेगरी में, है ना, जनरल कैटेगरी तो कई बार ओबीसी फिल हो जाता है, ईडब्ल्यूएस हो जाता है, तो फिर आपको आगे दिक्कत आएगी। इसलिए जब फॉर्म भरें बहुत विशेष तौर से आप ध्यान रखें सब चीजों का और इसके बाद ही फॉर्म फिल करें। चलिए आगे देखते हैं। एग्जामिनेशन की बात करें तो एग्जामिनेशन के जो सेंटर हैं दोस्तों आपके, वो भोपाल, ग्वालियर, इंदौर, जबलपुर और उज्जैन है। आप इतने शहरों में एग्जाम के फॉर्म के सेंटर यहां पर आप भर सकते हैं। जो आपके नियर है आप वहां से शहर चूज कर लीजिएगा, इंदौर है, ग्वालियर है या फिर अदर जो आपको सिटी यहां पर दिखाई दे रही है, ठीक है।
चलिए फॉर्म की बात करें तो फॉर्म की जो एप्लीकेशन फीस है वो पाँच सौ नब्बे रुपए जीएसटी मिलाकर जनरल ओबीसी के लिए, और बाकी कैटेगरी एससी एसटी ईडब्ल्यूएस के लिए 295 आपकी यहां पर एप्लीकेशन फीस भी रहेगी, ठीक है। सारे जो फॉर्म है ये सिर्फ ऑनलाइन मोड पे ही एक्सेप्ट किए जाएंगे, ऑफलाइन मोड पे एक्सेप्ट नहीं किए जाएंगे, तो इस चीज का भी आप विशेष ध्यान यहां पर रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। हाँ, अगली दोस्तों बात करें तो आपका जो यहां पर एग्जाम है, ठीक है, ये दो घंटे का एग्जाम होगा दोस्तों। यहां पर लिखा हुआ है, देखिएगा, कंप्यूटर एग्जामिनेशन की बात करें तो computer based test online mode will be conducted in two oblique three session on a single multiple days of two hours duration, जिसके अंतर्गत दोस्तों 120 क्वेश्चन, और आपको पता भी होगा जो रेलवे का एग्जाम होता है उसमें 120 क्वेश्चन आरआरबी एनटीपीसी में भी पूछे गए थे। अब हम Syllabus की बात करते हैं। Syllabus फिलहाल यहां पर उन्होंने मेंशन नहीं किया है, बस ये दिया हुआ है कि जो पेपर होगा ना दोस्तों ये इंग्लिश और हिंदी दोनों लैंग्वेज में रहेगा, जिसमें आप प्रेफर करना चाहें उसमें आप ये पेपर दे सकते हैं। नेगेटिव मार्किंग की बात करें तो पॉइंट टू फाइव अर्थात वन फोर्थ की यहां पर नेगेटिव मार्किंग भी शामिल की गई है, है ना, शामिल की गई है। और इन्होंने दिया है कि जो रिटन टेस्ट होगा, जो सीबीटी होगा, उसमें 40% जनरल के लिए, 30% एससी ओबीसी के लिए क्वालिफाइंग रहेगा दोस्तों। क्वालिफाइंग मार्क्स में इतनी कैटेगरी परसेंट आपको लाने होंगे, ठीक है। चलिए, तो ये सब डेटा आपको यहां पर दिया गया है, क्वालिफाइंग मार्क्स जो हमने यहां पर चर्चा कर ली है, ठीक है। तो दोस्तों ये आपका नोटिफिकेशन था, यहां पर Syllabus की अभी चर्चा नहीं की गई और क्या-क्या आपको नहीं ले जाना ये सभी को पता है, इसमें कुछ बताने की आवश्यकता नहीं कि आप जब एग्जाम देने जाएं तो क्या-क्या डिवाइसेस आप लेकर ना जाएं, ये सभी को पता है। कैलकुलेटर हो गया, मोबाइल फोन है, ब्लूटूथ है, हेडफोन है, ठीक है, डिजिटल कोई वॉच है, ये सारी चीजें है ना, तो ये सब इसमें दिया हुआ है। अभी यहाँ पर Syllabus पे चर्चा नहीं की गई है, तो बहुत जल्द इस पर भी चर्चा की जाएगी। अभी इस पर नोटिफिकेशन यदि आगे रिलीज किया जाएगा या इस पर Syllabus पर डिस्कशन किया जाएगा तो उस पर भी आपको जानकारी उपलब्ध करा दी जाएगी। तो जो लोग फिलहाल इस पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं या जिन्होंने नोटिफिकेशन इस पूरे को बहुत अच्छे से समझा है दोस्तों, तो वो यदि कहीं ना कहीं इसके लिए एलिजिबल है तो वो फॉर्म समय रहते ही भर दें, क्योंकि लेट ना करें, क्योंकि लेट हो जाएगा तो दिक्कतें बहुत ज्यादा हो जाएंगी। तो आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा कि आपकी क्वालिफिकेशन कौन सी और आप किस पोस्ट के लिए फिलहाल यहां पर फिट बैठ रहे हैं, ठीक है। चलिए, तो इस चीज का विशेष ध्यान रखिएगा। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, thank you so much guys.